हेलो एवरीवन, नमस्ते। सो गाइस, आज यहाँ पे जो रीडिंग मैं करने जा रही हूँ उसका टॉपिक है what does your brother think of you. So guys, आज इस रीडिंग में मैं ये एक्सप्लेन करने जा रही हूँ कि आपके भैया जो है वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने मैंने दो पाइल ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिए हैं according to your birth dates. तो आपको क्या करना है, अपने अपने बर्थ डेट्स के अकॉर्डिंग पाइल का सिलेक्शन करना पड़ेगा। पाइल नंबर वन उन लोगों के लिए है जिनका भी बर्थ डेट वन से लेकर फिफ्टीन के अंदर आता है एंड पाइल नंबर टू उन लोगों के लिए है जिनका भी बर्थ डेट सिक्सटीन से लेकर थर्टी वन के अंदर आता है गाइस। और एक चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगी कि अगर आपके एक से ज़्यादा भैया भी हैं तो भी आपको अपने बर्थ डेट्स के अकॉर्डिंग पाइल का सिलेक्शन ही करना पड़ेगा। और हर पाइल में मैं अगर मतलब मुझे एक से ज़्यादा भाई का वाइब्स भी आता है तो मैं हर एक का प्रोस्पेक्टिव यहाँ पे आप लोगों को क्लियरली बताऊँगी कि वो लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है। तो गाइस, ये जो रीडिंग यहाँ पे मैं कर रही हूँ ये timeless है, general reading भी है और ये फॉर बोथ मेल्स और फीमेल्स हर किसी के लिए है। मेरे जितने भी रीडिंग्स होते हैं गाइस सारे ही timeless होता है और general reading भी होता है। तो आप लोग जब भी चाहो मेरी जिस भी रीडिंग को रेफर कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर प्रॉब्लम्स और आप लोगों को आपका सोल्यूशन मिल जाएगा। और मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है और आगे भी रहेगी। तो आप लोगों को क्या करना है, सिर्फ सब्सक्राइब कर दिया करो, ठीक है। और जब भी कोई भी प्रॉब्लम हो आपको, आपको बस मेरे प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ पे आपके प्रॉब्लम्स के रिगार्डिंग एक वीडियो को आपको सिलेक्ट करना है एंड उसके बाद आप उस वीडियो को अच्छे से देखो स्टार्टिंग से एंडिंग तक। उसके बाद गाइस आपका सारे प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन आपको मिल जाएगा, क्योंकि मेरे सारे वीडियोस जो होते हैं वो timeless होते हैं और general reading होते हैं, ठीक है। तो गाइस रीडिंग शुरू करते हैं पाइल नंबर वन से और जानते हैं कि आपके भैया या फिर जितने भी भाई हैं वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। सो पाइल नंबर वन, आपके सामने मैंने दो कार्ड्स रखे हुए हैं, आप देख पा रहे हो द डेविल का कार्ड है अपराइट पोजीशन में एंड थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है अपराइट पोजीशन में, ठीक है। तो आपके भैया जो हैं या फिर जितने भी भैया हैं आपके, वो लोग ये सोचते हैं गाइस कि आप मतलब आपके अंदर थोड़ा बैलेंस की कमी है। दे ऑलवेज फील कि आप ऊपर ऊपर से बहुत ही ज़्यादा डिसिप्लिन, मैच्योर वे में बिहेव करते हो। एट द सेम टाइम आपका जो सॉफ्ट कॉर्नर है ना वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल साइड से है। मीन्स आप चीज़ों को हैंडल नहीं कर पाते हो, बस आप शो अप करते हो कि आप हर एक चीज़ को बहुत ही कमाल के तरीके से हैंडल कर लेते हो। दे ऑलवेज फील कि आप थोड़े प्लेफुल काइंड ऑफ पर्सन हो, बच्चों की तरह मासूम हो आप, एंड आप दिखाते हो कि आप बहुत मैच्योर हो, ऐसा उन लोगों को फील होता है, ठीक है। अदरवाइज दे ऑलवेज फील कि आप बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव हो, आपके अंदर स्ट्रॉन्ग फीलिंग है और थोड़ा ऑब्सेसिव इंसान हो, चीज़ों को आप भूल नहीं पाते हो, पास्ट से लेट गो नहीं कर पाते हो, ऐसा उन्हें फील होता है गाइस। द डेविल का कार्ड आया है, that doesn't that doesn't mean कि उन्हें आप बदमाश काइंड ऑफ पर्सन दिखते हो, नो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उन्हें ऐसा लगता है कि आप दोहरी ज़िंदगी जी रहे हो, एक साइड में आप कुछ और हो एंड दिखाते कुछ और हो, ठीक है। एक स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी को आप हमेशा रिफ्लेक्ट करते हो सबके सामने, लेकिन एक्चुअल में आप बहुत ही ज़्यादा kind hearted and soft person हो, ठीक है। दे ऑलवेज फील कि आप एक नारियल की तरह हो, जहाँ पे कि ऊपर का आवरण जो है, कवर जो है वो बहुत ही ज़्यादा कठोर है, लेकिन अंदर जो है वो बहुत ही ज़्यादा पल्पी सॉफ्ट है, ऐसा उन्हें लगता है, ठीक है। एंड उन्हें आपके अंदर अच्छाई भी बहुत सारी दिखती है, जो कि दे ऑलवेज फील कि आप एक लीडर बन सकते हो, आप टीम में बहुत अच्छे से काम कर सकते हो, भले ही आप अलग अलग थलग रहते हो थोड़ा, पर जब काम करने की बात आती है कोई भी आपको हरा नहीं सकता है, ठीक है। इवन वो आपके साथ भी मिलके काम करना चाहेंगे अगर आप हाँ बोलो तो, ठीक है। और दे ऑलवेज फील कि आप टीम में ज़्यादा अच्छे से काम करोगे, लेकिन आप प्रेफर करते हो अकेले काम करना, यस। और जब आ, मतलब कोई काम बिगड़ जाता है एट द टाइम आप हमेशा दूसरों को ब्लेम करते हो, ऐसा वो सोचते हैं। एंड दे ऑलवेज फील कि आ, आपको थोड़ा बहुत बैलेंस लाना चाहिए अपने लाइफ में। एंड पैसे शायद गाइस आप लोग थोड़ा ज़्यादा खर्चा कर दे तो आ, मतलब मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप गुड सेवर नहीं हो, लेकिन आपके भैया को जो है, एक है या फिर जितने भी भैया हैं आपके, तो ऑलवेज फील कि आप थोड़े खर्चीले हो, ठीक है। अगर आप सेव भी करते हो ना, स्टिल ही फील्स कि आपको और भी सेविंग्स करनी चाहिए, और सेविंग्स, बहुत ज़्यादा सेविंग्स करनी चाहिए, ठीक है। So guys pile number one, मैं यहाँ पे एक सडन मुझे दिखा दैट अगर आप लोग सिंगल चाइल्ड भी हो and you are looking this reading, मतलब ऐसे ही आप देख रहे हो जस्ट फॉर फन पर्पस, तो फ्यूचर में आपके एक भैया भी होने जा रहे हैं, ठीक है। ये आप जान लो, ये एक सडन मुझे दिखा, सो आई थॉट कि मुझे आपको बताना चाहिए, ठीक है। सो Pile number one, आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो मैंने कुछ एक्स्ट्रा कार्ड्स भी निकाल लिए हैं ताकि मैं और भी डिटेल में बता पाऊँ कि आपके भैया या फिर जितने भी भैयास हैं वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है। सो गाइस, पहला है इंडिपेंडेंट। ही रियली फील्स कि आप बहुत ही ज़्यादा इंडिपेंडेंट साइड से हो, मतलब आप खुद का कमाना चाहते हो, सर उठा के जीना चाहते हो, इस तरह का आपका एक नेचर है। एट द सेम टाइम आप बहुत ही ज़्यादा लॉयल हो, वो आपके ऊपर आंख बंद करके भरोसा कर सकते हैं। भले ही ऊपर ऊपर से वो बोलते होंगे कि यार तुझे भरोसा, तेरे ऊपर भरोसा करना मीन्स कुल्हाड़ी ला के खुद के पैर पे मारने के समान है, इस तरह से शायद वो बोलते होंगे कभी कभार मजाक मजाक में, आ, लेकिन ऐसा नहीं है। आ, वो आपको बहुत ही ज़्यादा लॉयल साइड से देखते हैं। ही रियली फील्स कि आप कभी किसी को धोखा नहीं दोगे, ठीक है। आपको एक करेजियस पर्सन के तौर पे भी देखते हैं कि आप पीछे हटने वालों में से नहीं हो, मतलब एक बार कमिटमेंट कर दिया तो किसी की भी नहीं सुनते हो आप। तो इस तरह का पर्सनैलिटी के रिगार्डिंग वो आपको देखते हैं। ही रियली फील्स कि आप मनी माइंडेड हो, आप पैसे कमाना चाहते हो, लेकिन at the same time he feels कि आप बहुत ज़्यादा उड़ा भी देते हो पैसे, ठीक है, खर्चा कर देते हो। तो वो आपको बोलना चाहते हैं दैट आपको थोड़ा सेविंग्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए। मे बी आप वेजिटेरियन हो या फिर अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो तो वो आपको सजेस्ट करना चाहते हैं कि थोड़ा आपको वेजिटेरियन फूड भी खाना चाहिए, लाइक सलाद्स और जो भी होता है वो सब आपको खाना चाहिए, ऐसा वो सोचते हैं। ही फील्स कि आप उन्हें नहीं समझते हो। स्ट्रेंजर का कार्ड भी आया है, आप देख पा रहे हो ना, तो आपके भैया को ऐसा लगता है कि आप दोनों के बीच में थोड़ा गैप है, मतलब वो आपके ऊपर भरोसा करते हैं लेकिन सामने से आके अपना प्यार जताना वो जानते नहीं है। तो ही रियली फील्स कि आप दोनों के बीच में थोड़ा गैप है जिसे कि कम करना चाहिए। और एक चीज़ है कि उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे आप एक नारियल की तरह हो, आप बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट एंड डिसिप्लिन साइड से सबके सामने रिप्रेजेंट करते हो खुद को, तो बिकॉज ऑफ दैट रीज़न जैसा आप बिहेव करते हो ना, लोग आपसे डरते हैं। इवन आपके भैया के फ्रेंड्स भी आपसे डरते हैं, मे बी आपको ये पता है या नहीं, I don't know, लेकिन ये सच है, ठीक है। तो वो आपको <laughs> बोलना चाहते हैं कि ठीक है, अपने सराउंडिंग में आपने एक बाउंड्री क्रिएट करा हुआ है just to protect yourself, fine, लेकिन आपको थोड़ा कैजुअल होना चाहिए। आप बहुत ज़्यादा कठोर हो रहे हो, इतना कठोर होना सही नहीं है। Otherwise he really trust on you, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो ना, हैव फेथ और हैव ट्रस्ट, तो वो आपके ऊपर आंख बंद करके भरोसा करते हैं गाइस। इवन अगर आप इनडायरेक्टली भी उन्हें कभी कभार हेल्प करने के लिए कोई एडवाइस दे देते हो, कुछ बोल देते हो, तो वो चीज़ वो कैजुअली नहीं लेते हैं, वो सीरियसली लेते हैं वो चीज़, ठीक है। और एक चीज़ है गाइस कि ही रियली फील्स कि आप सरप्राइजिंगली उनके लाइफ में आए हो, एक सरप्राइज की तरह उनके लाइफ में हो। ये डेस्टिनी था कि आप दोनों आ, इस जन्म में भाई बन के आ जाओ। शायद अगले जन्म में जो आपका पिछला जन्म जो था वहाँ पे आप दोनों बेस्ट फ्रेंड्स थे एंड यू बोथ डिसाइडेड कि हम लोग नेक्स्ट जन्म में भाई बनेंगे, उस हिसाब से आप दोनों इस जन्म में आए हो ब्रदर बन के।
ठीक है? तो मुझे यहाँ पे ऐसा फील हो रहा है कि उन्हें ऐसा लगता है जैसे कि आप लोग पास्ट में बेस्ट फ्रेंड्स थे, इसीलिए इस जन्म में आप लोग भाई हो, ठीक है? और एक चीज़ है गाइस, यहाँ पे येस का कार्ड भी आया हुआ है। तो आपका ये जो भाई है या जितने भी भैयास हैं वो आपके बारे में अच्छा अच्छा ही सोचते हैं, पॉजिटिव चीज़ें सोचते हैं। They always feel कि जिस रास्ते पे आप चल रहे हो सही चल रहे हो, आपको गाइडेंस की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, उन्हें ऐसा लगता है कि आपको थोड़ा बहुत बैलेंस में रखना है अपने लाइफ को, मीन्स बहुत ज़्यादा कठोर हो जाते हो, कभी कभार बहुत गुस्सा हो जाते हो, तो उसे आपको थोड़ा बैलेंस में रखना है। और एक चीज़ है जो कि आपके भैया को लगता है कि आप बैट लगाते हो, मीन्स होता है ना कि चल शायद आप ऐसे बोलते हो कि बैट लगाता है मेरे साथ, लाइक that, ठीक है, करके दिखा दूंगा या करके दिखा दूंगी, लाइक that. अगर आप ऐसा नहीं भी बोलते हो गाइस, स्टिल आप नोटिस करना इन योर नियर फ्यूचर आप ऐसा बोलना शुरू कर दोगे। एंड आपका भैया जो है ना या फिर भैया जो है, they really feel कि आपको ये बैट वैट लगाना जो आप लगा देते हो कि चल जो मतलब बोल क्या करना है, करके दिखा दूंगा या करके दिखा दूंगी, वो साइड आपको थोड़ा कम कर देना चाहिए, because इतना भी ज़्यादा दबंग होना सही नहीं है अकॉर्डिंग टू your brother, ठीक है। वो ऐसा सोचते हैं आपको, तो वो बोल रहे हैं कि आपको ये बैटिंग वैटिंग ये सब लगाना आपको नहीं चाहिए, ओके। सो गाइस, यहाँ पे मैंने कुछ एडवाइस कार्ड्स भी निकाल लिए हैं आपके भैया की तरफ से या फिर जितने भी भाई हैं आपके उनके तरफ से कि वो आपको क्या एडवाइस देना चाहते हैं। The losses you had gone through will teach the importance of victory and it will guide you for your future success. तो वो आपको बोल रहे हैं कि अगर आपने अपने लाइफ में कुछ लॉसेस देखे हैं, कुछ परेशानियां देखे हैं, तो वही परेशानियों से जो आप गुजरे हुए हो ना, वही आपको एक नया रास्ता दिखाएगी, वो आपके सक्सेस की तरफ लेके जाएगी, विक्ट्री की तरफ लेके जा रही है। Don't trust blindly with anyone. Always trust on you. It will show you a clear path for your personal life as well as career basis. तो आपको ब्लाइंडली किसी के ऊपर भरोसा नहीं करना है, चाहे वो आपका बेस्ट फ्रेंड ही क्यों ना हो। हमेशा खुद के ऊपर पहले भरोसा करो गाइस, एंड वही चीज़ आपको आगे लेके जाएगा, सही रास्ता दिखाएगा अपने खुद के लाइफ में भी और career लाइफ में भी। While speaking, use nice words that will reduce your problems, otherwise be silent for a while. तो जब आप बात करते हो, अगर आप गुस्से में हो, कभी कभार चिड़चिड़ा हो जाते हो, बहुत कुछ बोल जाते हो, जो नहीं बोलना चाहिए वो भी बोल जाते हो। सो गाइस, स्ट्रेट फॉरवर्ड होना गलत नहीं है, लेकिन गुस्से में कभी कभार हम ऐसा कुछ बोल जाते हैं जो हमें बाद में रिग्रेट होता है। तो आपके भैया जो है या जितने भी भैया हैं आपके, वो लोग आपको यही बोल रहे हैं कि थोड़ा सोच समझ के बोला करो। अगर।
कंट्रोल नहीं हो रहा है तो थोड़ा चुप रह जाओ, ठीक है। The end is a beginning for you. तो आपको जो ऐसा लग रहा है कि यार सब कुछ खत्म है, वही आपका बिगिनिंग है। The value of love is care, emotions, nurturing and openness. आपके भैया आपको समझा रहे हैं कि जो प्यार होता है ना, उसका सही मीनिंग होता है केयर करना, दूसरों के इमोशंस की कदर करना, दूसरों को नर्चर करना, जब ज़रूरत है तब साथ निभाना, उसे हमेशा याद रखो। Success is waiting for you in your near future. तो आपके भैया आपके ऊपर पूरी तरीके से भरोसा करते हैं and they were telling you कि सक्सेस बस नज़दीक है आपके फ्यूचर, मतलब जो आप चाहते हो वो आप हासिल कर लोगे, बस अपने लाइफ को सही डायरेक्शन में लिया करो, थोड़ा गुस्सा कम करो, बैड वर्ड्स अगर आप बाई चांस भी बोल जाते हो उसे आप थोड़ा रिड्यूस कर दो, और बहुत ज़्यादा जो कठोर हो, बन चुके हो आप, उसे थोड़ा आप बाहर निकलो, अपनी लाइफ को एंजॉय करो, यही बोलना चाहते हो वो, ठीक है। और वो आपके ऊपर भरोसा करते हैं गाइस, भले ही जता नहीं पाते, दिखा नहीं पाते, but he really loves you, और वो आपके ऊपर ट्रस्ट रखते हैं, ठीक है, वो आपके साथ है, तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आगे बढ़ते जाओ, अपने career के ऊपर फोकस करो और अपने पर्सनल लाइफ को एंजॉय करो, ठीक है। सो गाइस ये था reading for pile number one. तो अगर आप लोगों को मेरी जो रीडिंग्स होते हैं वो रेजोनेट करते हैं या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है गाइस, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, शेयर भी कर सकते हो अपने फैमिली फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ। तो गाइस सपोर्ट दिखाओ और मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहेगी। So take care and be safe, love you all, thank you, bye. Hello everyone, नमस्ते। सो Pile number two, आपके सामने मैंने दो कार्ड्स ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिए हैं। The high priestess का कार्ड है इन रिवर्स में एंड फोर ऑफ कप्स का कार्ड है अपराइट पोजीशन में। तो आपके भैया जो हैं या फिर आपके जितने भी भाई हैं वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है। सो, वो ये सोचते हैं गाइस कि आप थोड़े रिजर्व्ड हो, रिजर्व्ड पर्सनालिटी वाले हो, आइदर आप इंट्रोवर्ट हो या फिर सिंपली आप हर बात उन्हें नहीं बताते हो। I know कि हर बात हर सबको हम नहीं बता सकते, चाहे आप लड़का हो चाहे आप लड़की हो, that doesn't matter, लेकिन हमेशा हम हर बात को अपनों के साथ शेयर नहीं कर पाते। कभी कभार कुछ बातें होती है जो कि हम सिर्फ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते हैं, भैया, बहनें, मदर, फादर, किसी के साथ भी शेयर नहीं करते। लेकिन आपके भैया आपको बोल रहे हैं कि इतना ज़्यादा तुझे सोचने की ज़रूरत नहीं है, मैं हूँ तेरे साथ, ठीक है। ही ऑलवेज फील कि आप आपको जो चाहिए वो आप नहीं मांगते हो, आपको मांगना शायद पसंद नहीं है कि मुझे ये चाहिए दे दो, ठीक है। और वो उन्हें ऐसा ये भी लगता है कि आप थोड़े कंफ्यूज हो जाते हो कि सपोज आपके सामने तीन चार चीज़ें रखी हुई है तो उनमें से एक सिलेक्ट करना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। At the same time you can select two और थ्री प्रोडक्ट्स, ओके, आप सिलेक्ट कर सकते हो दो तीन, लेकिन वो दो तीन में से भी एक चीज़ सिलेक्ट करना आपके लिए मुश्किल हो जाता है। एंड वो चीज़ आपके ब्रदर ने नोटिस कर रहा है, ठीक है, और वो आपको बोलना चाहते हैं कि बस एक बार बोल दिया कर कि आप मुझे ये बता दो, हेल्प मत मांग, सिर्फ बोल दिया करके बता दो मुझे, इतना काफ़ी है, बस वो इतना आपको बोलना चाहता है, ठीक है। और एक चीज़ वो आ, उन्हें ऐसा लगता है कि शायद आप बजटिंग में अच्छे नहीं हो या मैथ्स में अच्छे नहीं हो या सिंपली आपको कैलकुलेशन में थोड़ी बहुत दिक्कत आती है। ये कुछ लोगों के लिए है गाइस, हर किसी के लिए नहीं, लेकिन आपको भैया को लगता है कि आपको थोड़ा और मैथ्स और ये सब में थोड़ा आपको और भी ज़्यादा मेहनत करनी है, आपको प्रैक्टिस करना चाहिए। ये मुझे कुछ लोगों के लिए दिख रहा है, हर किसी के लिए नहीं, ठीक है। ही ऑलवेज फील्स कि आप बहुत जल्दी हताश हो जाते हो, डीमोटिवेटेड हो जाते हो, मतलब कुछ होता है एंड आपका जो सारा एक्साइटमेंट होता है ना वो डूब जाता है, थोड़े मूडी हिसाब से वो आपको देखते हैं। ही ऑलवेज फील कि आपको थोड़ा गाइडेंस की ज़रूरत है एंड आप अपने लाइफ को सीरियसली लेते हो नहीं लेते हो, मीन्स उन्हें ऐसा लगता है कि आप बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज्ड इंसान हो, ठीक है। उन्हें ऐसा फील होता है कि एक टाइम पे आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हो, एक टाइम पे आप बहुत ज़्यादा सैड हो जाते हो, ठीक है। तो उन्हें ऐसा फील हो रहा है कि आपको पहले खुद को संभालना सीखना पड़ेगा एंड उसके बाद आप अपने प्रोजेक्ट्स हो गया, स्टडीज़ हो गया, ये सब के ऊपर ध्यान दो। लेकिन हर चीज़ के ऊपर ज़रूरत से ज़्यादा ध्यान देना भी सही नहीं है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा सीरियस हो जाते हो गाइस, ठीक है। मीन्स अगर आपको कोई काम करना है आप जी जान लगा दोगे, जो कि अच्छी बात है, लेकिन उस टाइम पे अगर आप खाना पीना छोड़ दे रहे हो, हेल्थ का ध्यान नहीं दे रहे हो, तो वो चीज़ गलत है, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी दिख रहा है गाइस कि अगर आप किसी रिलेशनशिप में थे पास्ट में तो आपका ब्रेकअप भी हो गया, तो ऐसा अगर कोई सिचुएशन है तो आपके भैया को आपका ब्रेकअप के बारे में पता है, ठीक है, चाहे आपने बताया हो या किसी और ने बताया हो, लेकिन उन्हें इसके बारे में पता है और वो आपके साथ इसके रिगार्डिंग बातचीत करना चाहते हैं, लेकिन ही फील्स शाय, ठीक है। उन्हें थोड़ा मतलब हो जाता है कभी कभार ऑकवर्डनेस कि कैसे बात करूँ, बात करूँ या नहीं करूँ, या ये खुद भी संभाल लेगा, समथिंग लाइक that. तो वो आपके साथ थोड़ा क्लियरली बात करना चाहते हैं कि समझाना चाहते हैं आपको कि कोई नहीं, ब्रेकअप हो गया, ठीक है, आ, कोई और मिल जाएगा या कोई और मिल जाएगी, तुझे टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसा होता है, मेरे साथ भी ऐसा हुआ है। तो इस तरह से वो आपको समझाना चाहते हैं। जिनका पास में रिलेशनशिप था उनके लिए बोल रही हूँ, सिंगल्स के लिए मैं ये चीज़ नहीं बोल रही हूँ, ठीक है।
सो Pile number two आप देख पा रहे हो आपके सामने मैंने कुछ एक्स्ट्रा कार्ड्स भी सिलेक्ट कर लिए हैं ताकि मैं और भी डिटेल में बता पाऊँ कि आपके भैया या फिर जितने भी आपके भाई हैं वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है। वो सोचते हैं कि आप थोड़े फ़नी हो, मजाक करना आपको पसंद है, एट द सेम टाइम आपके अंदर पेशेंस की कमी नहीं है। मतलब आप बहुत हद तक ट्राई करते हो कि गुस्सा ना करूँ मैं, लेकिन होता नहीं है। <laughs> आप मतलब पेशेंस है, आपको थोड़ा पॉलिश करना पड़ेगा अपनी स्किल्स के ऊपर, थोड़ा बैलेंस में लाना पड़ेगा, ऐसा उन्हें लगता है। ही रियली फील्स कि आप थोड़ी डोमिनेटिंग एंड कंट्रोलिंग हो जाते हो। मतलब पहले पहले तो कुछ भी नहीं बोलोगे, चुपचाप रहोगे, और जब पानी सर से ऊपर आ जाता है ना, एट दैट टाइम आपका जो अंदर में जितना भी आपने स्टोर करके रखा है ना, वो सारा भड़ास निकलता है कि ऐसा हुआ वैसा हुआ, आपने ऐसा किया, मुझे सपोर्ट करना चाहिए था, लाइक that. आप ऐसे बोलते जाते हो, बोलते जाते हो, बोलते जाते हो। तो वो चीज़ वो बोल रहे हैं कि तेरे अंदर पेशेंस है, ठीक है, तो फनी है, ठीक है, लेकिन बातों को बताया कर, छुपाया मत कर। तो ज़्यादा छुपाता है ना, इसीलिए जब तू गुस्सा होता है या गुस्सा होती है उस टाइम पे तेरा सारा जो भड़ास है वो सामने आता है, जो कि सामने वाले को बहुत ज़्यादा हर्ट कर देता है। तो जो चीज़ है वो एटलीस्ट शेयर कर, ऐसा वो आपको बोल रहे हैं, ठीक है। और शायद आपको बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड पसंद है, वो चीज़ आपको भैया, वो चीज़ आपके भैया को पता है। एंड uh, कहीं उन्होंने सुना होगा कि जो लोग स्पाइसी फूड खाते हैं वो ज़्यादा गुस्से वाले होते हैं, तो <laughs> उन्हें ऐसा लगता है कि आपको थोड़ा कम स्पाइसी फूड खाना चाहिए ताकि आपका गुस्सा कम हो जाए, ऐसा उन्होंने कहीं से सुना होगा, ठीक है। और ही रियली फील्स कि आप बहुत खूबसूरत हो, चाहे आप लड़का हो चाहे आप लड़की हो, लेकिन उन्हें ऐसा लगता है कि आप बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो, आपके लिए कल्चर ये सब मतलब जैसे कि आपके जो फ्रेंड्स होंगे वो डिफरेंट डिफरेंट कल्चर से बिलोंग करते होंगे, तो आप हर कल्चर को रेस्पेक्ट देते हो, वो चीज़ आपके भैया को अच्छा लगता है आपके अंदर, लाइक आपके अंदर इतनी अच्छाई है। एंड उन्हें लगता है कि आप एक प्रैक्टिकल पर्सन भी हो, लेकिन उन्हें ये भी पता है कि आपके लाइफ में बहुत सारे फेजेस चलते रहते हैं, आज ये हो गया कल कुछ और हो जाता है, सडन सडन कुछ होता जाता है आपके लाइफ में, क्योंकि यहाँ पे शिफ्ट एंड चेंज का कार्ड भी आया हुआ है। कभी आप घर पे रहना पसंद करते हो, कभी बाहर जाना आपको पसंद है, मतलब सडन आप बोलोगे कि नहीं मैं घूम के आता हूँ या घूम के आती हूँ, आज मन नहीं कर रहा घर में रहने का, लाइक that. तो उन्हें लगता है कि आपके लाइफ में ना कुछ भी चीज़ें जो है ना वो स्टेबल नहीं है, हर चीज़ इधर उधर हो रहा है। और उन्हें ये भी फील होता है कि आप एक ऐसे इंसान हो जो कि प्यार का महत्व जानता है, आप सच्चा प्यार करते हो। इसी चक्कर में उन्हें डर भी लगता है कि क्योंकि देखो आप खूबसूरत हो, ठीक है, और ऑपोजिट जेंडर के लोग जो है वो आपके प्रति अट्रैक्टेड होते होंगे, जो जो चीज़ की आपके भैया को पता है आपके बारे में। और आपके लाइफ में क्या होता है ना, कोई चीज़ ठहरती नहीं है, हमेशा आप सोचते कुछ और हो एंड हो कुछ और चाहता है, हमेशा डिले होता रहता है। आप कोई चीज़ काम करना चाहते हो लेकिन उसमें भी डिले हो रहा है, मतलब कुछ भी सही नहीं चल रहा है आपके लाइफ में। और उसी चक्कर में आपके भैया एक्चुअल में अगर वो कहीं दूर भी रहते हैं तो भी वो आपके पास आना चाहते हैं। और अगर आप लोग सेम घर पे भी रह रहे हो और वो बिज़ी हैं, आप बिज़ी हो, तो वो आपके पास आके बैठ के आपको समझाना चाहते हैं हर एक चीज़ की लाइफ को कैसे टैकल करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, ताकि आपके लाइफ में जो भी उथल पुथल चल रहा है ना उसे वो समेट सके। क्योंकि आपको ऐसा लग रहा है कि आपके भैया को आपके बारे में पता नहीं है कोई चीज़, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो आपके बारे में खोज खबर रखते हैं and he knows everything about you. ठीक है, आपके पर्सनल लाइफ के बारे में, career, प्रोफेशन, सब कुछ के बारे में उन्हें पता है। इसका मतलब ये नहीं है गाइस कि वो इंटरफेयर कर रहे हैं आपके लाइफ में, वो चाहते हैं कि आपके लाइफ में सब कुछ सही हो जाए, जो कि नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसीलिए वो आपके पास आना चाहते हैं, आपको समझाना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे यूनियन और पार्टनरशिप का कार्ड भी आया हुआ है, तो आप देख पा रहे हो पक्का वो आपके पास आ रहे हैं। अगर सेम घर पे भी रहते हो तो वो आपके रूम में आएंगे, आपसे बात करेंगे, जो कि कैजुअल बातचीत ही होगी और वो एडवाइस आपके लिए बहुत प्रॉफिटेबल साबित होगी, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे कुछ एडवाइस कार्ड्स मैंने निकाल लिए हैं। तो गाइस मैं ये बताने जा रही हूँ कि आपके भैया या फिर आपके जितने भी भाई हैं वो आपको क्या एडवाइस देना चाहते हैं, क्या समझाना चाहते हैं। Come out from sadness, happiness is waiting for you. तो वो आपको बताना चाहते हैं कि जो तू ये दुखी बैठा रहता है, देवदास की तरह बैठा रहता है या बैठी रहती है, उससे थोड़ा बाहर निकल। बाहर निकलेगा या निकलेगी उसके बाद ही तू खुश रह पाएगा या खुश रह पाएगी। मेक अ मूव और टेक एक्शन। आपको अपने लाइफ को सीरियसली लेना है, अपने career को सीरियसली लेना है, जो तू खुद चाहता है या चाहती है उसके ऊपर तुझे फोकस करना है। बहुत हो गया, तूने जितना सफ़र करना था बस हो गया, अभी खुद की लाइफ को जी। Make a proper decision at a correct time, otherwise it will be too late. तो वो आपको ये समझाना चाहते हैं कि आपके लाइफ में, ठीक है, आपको डिसीजंस जो है वो प्रॉपर टाइम पे लेना पड़ेगा। अगर आप बहुत ज़्यादा डिले करोगे सोचने में तो लेट हो जाएगा गाइस, जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो आपके हाथ से चला जाएगा। तो आपके भैया आपको बोल रहे हैं कि थोड़ा समझदारी से काम ले, okay.
Pain will teach you to understand the actual nature of people. You will know who is good and bad for you. तो आपके भैया या फिर जितने भी भाई हैं वो आपको ये बात समझाना चाहते हैं दैट आपने जितने भी दर्द सहे हैं वही आपको गाइड करेंगे कि कौन बंदा या बंदी आपके लिए सही है और कौन गलत है। ठीक है, आप दुनियादारी सीखोगे उससे। Before entering into any relationship, sorry पता नहीं गाइस इसमें लिखा कुछ और है और मैंने बोला कुछ और। सो गाइस ऐसा भी हो सकता है जो मैंने ये बोला ना वो आपके लिए कुछ आ, मतलब गाइडेंस की तरह होगा, इसीलिए मैंने वो चीज़ बोला। तो मेरे मन में था कि मैं बोलूँ कि before entering into any relationship you need to see that person he or she is good for you और नॉट. ठीक है, जब भी कोई इंसान आके आपको प्रपोज करते हैं या फिर आप किसी को पसंद करते हो ना, तो पहले देख लो कि वो आपको यूज तो नहीं कर रहे हैं, उसके बाद जाके आप रिलेशनशिप में एंटर करना। क्योंकि ये चीज़ मेरे माइंड में चल रहा था, I don't know why, जब मैं ये मतलब सेट कर रही थी, तो ये आपको दिमाग में रखना है। ठीक है, ये मेरी तरफ से एक गाइडेंस है आप लोगों के लिए। So before entering into any decision और कंक्लूजन, आपको थोड़ा समझना है, सोचना है एंड उसके बाद कंक्लूजन में पहुंचना है। Plant the seed first means you have to make the blueprint first and then come to the conclusion. आपको टाइम टेबल के रिगार्डिंग चलना सीखना पड़ेगा गाइस। आप बस फ्लो में जी लो, फ्लो में जीना छोड़ो, डिसिप्लिन हो जाओ थोड़ा, टाइम टेबल के रिगार्डिंग चलो, सब कुछ सही हो जाएगा। डोंट जज someone with their status and position. Maybe आपको ऐसा लगता है कि जो लोग पैसे वाले होते हैं वो लोग मतलब रूल्स ब्रेक करते हैं, फिर भी दे वर ऑलवेज राइट। मतलब आपका कोई ना कोई पर्सन के ऊपर ना गलत धारणा है एंड वो चीज़ आपके भैया आपको बोल रही है कि ऐसा नहीं है, एक इंसान के साथ अगर तेरा एक्सपीरियंस हो गया या फिर तेरा मतलब uh, चाहे वो इंसान तेरा फ्रेंड था, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड कोई भी था या कोई भी थी, उसके साथ अगर तेरा सही नहीं चला, इसका मतलब ये नहीं है कि सारी दुनिया ही गलत है। ठीक है, तुझे बस ये सोच के चलना है कि जो तेरे सामने आ रहा है या आ रही है वो सही है या नहीं, इतना बस तू सोच के आगे बढ़। ठीक है, nice future is waiting for you, so relax and now take action. तो बहुत ही कमाल का फ्यूचर तेरे लिए वेट कर रहा है, तुझे क्या करना है, बस रिलैक्स होना है और अपने काम के ऊपर, अपने career के ऊपर, अपने हेल्थ के ऊपर ध्यान देना है, बस तुझे इतना करना है। यही चीज़ आपके भैया या फिर जितने भी आपके भाई हैं वो आपको समझाना चाहते हैं guys.
ओके सो ये था रीडिंग आप लोगों के लिए पाइल नंबर टू। तो अगर आप लोगों को मेरे जो रीडिंग्स होते हैं वो रेजोनेट करता है या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है गाइस तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो लाइक कर सकते हो शेयर भी कर सकते हो अपने फैमिली फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ, ताकि जो हेल्प आप लोगों को मेरे रीडिंग्स के थ्रू मिलती है सेम हेल्प आप लोगों के लव्ड वंस के लाइफ में भी आ जाए। आप लोगों को बस थोड़ा सा सपोर्ट दिखाना है, सब्सक्राइब करना है चैनल को ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे। ठीक है? So guys take care and be safe love you all thank you bye.